अमरावती और नागपुर जिले के नरखेड़, काटोल, कलमेश्वर, सावनेर, वरुड़, मोर्शी, चांदूर बाजार, अचलपुर तहसील संतरा उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। एशिया का सबसे बड़ा संतरा मार्केट यहीं पर है। इन तहसीलों में पैंसठ से सत्तर हजार हेक्टेयर में संतरा फसल का उत्पादन तो 35 से चालीस हजार हेक्टेयर में मौसम्बी की फसल ली जाती है। परंतु बारिश के कारण विदर्भ के संतरा उत्पादकों को बड़े पैमाने में नुकसान हुआ है। उसी प्रकार पिछले कुछ दिनों से दक्षिण भारत में हुई बारिश के कारण संतरे का निर्यात दक्षिण भारत में नहीं हो पाने से संतरे के भाव में भारी गिरावट आने से संतरा उत्पादक किसानों को संकटों का सामना करना पड़ रहा है।
संतरे की फसल दो सीजन में ली जाती है। अंबिया बहार के संतरे की शुरुआत हो चुकी है, लेकिन अचानक शुरू हुई बारिश के कारण अब संतरे को भाव नहीं मिल रहा है। जिन इलाकों में संतरे का उत्पादन काफी बड़े पैमाने में होता है, उन इलाकों में एक भी संतरा प्रक्रिया प्रकल्प नहीं है। इस वर्ष अधिक बारिश होने से संतरे पर बाउट रॉट का प्रकोप होने से बड़े पैमाने में संतरे पेड़ों से गल गए। इससे भी कुछ किसानों ने समय पर उपाय योजना कर संतरे को बचा कर रखा, लेकिन इस संतरे को कौड़ी मोल भाव मिल रहा है, जिसके चलते किसानों की लागत भी नहीं निकल पा रही है। विदर्भ की सबसे बड़ी कृषि उपज बाजार समिति के तौर पर कलमना मंडी की पहचान है, लेकिन यहाँ भी किसानों को चाहिए वैसी सुविधा उपलब्ध नहीं है। इस क्षेत्र में संतरा प्रक्रिया, कोल्ड स्टोरेज और वेयर हाउस की सुविधा होती तो किसान अपने संतरे का माल तोड़कर कोल्ड स्टोरेज में रख पाते। चुनाव के समय किसानों को आश्वासन दिए जाते हैं। पाँच साल के बाद किसी भी जनप्रतिनिधि को किसानों की याद नहीं आती। ऐसे में किसान केवल वोटों के लिए मर्यादित है क्या? ऐसा प्रश्न किसानों द्वारा किया जा रहा है। अतिवृष्टि के कारण संतरे पर विविध प्रकार की बीमारियां का प्रकोप होने से आए वर्ष बड़े पैमाने में पेड़ों से फल गल कर खराब हो गए। यह क्रम अभी भी जारी है। बाहरी राज्य में गिरने वाली बारिश के कारण किसानों के संतरे के माल को भाव नहीं मिलने से किसान भारी संकट में और परेशानी में हैं। 25 से 30 वर्षों से संतरा उत्पादक किसानों को संतरे के लिए किसी भी प्रकार की सुविधा उपलब्ध नहीं है। कोई भी प्रकल्प नहीं होने से किसानों के हाल बेहाल है। कभी भाव मिलता है तो कभी उत्पादन ही नहीं होता, जिसके कारण किसान नुकसान में है।